करते हैं, जिससे उनकी साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं आती है और नहीं है तो इससे भी क्वालिटी पे फ़र्क पड़ता है। आप कीबोर्ड वगैरह लगाते हैं, क्वालिटी वहाँ पे अच्छी नहीं मिल पाएगी। इसलिए सभी मिक्सरों में कुछ वॉल्यूम नहीं होती है। यहाँ पे देख लीजिए मिड, ट्रैवल और पेन। तो चलो इस चीज़ को छोड़ देते हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ पे जो आठ ओम का स्पीकर होता है एस आर एक्स चार सौ चालीस, जहाँ पे भाई का आठ ओम पे लगा हुआ है, यानी ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। हेलो दोस्तों नमस्कार। तो आज की हमारी इस हेल्पफुल video में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। इस video के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा स्ट्रेंजर का एस एम एट हंड्रेड ई इस मिक्सर में और दो तीन गलतियां जो लोग होते हैं वो करते हैं, जिससे उनकी साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं आती है। और इस मिक्सर में क्या क्या है जो छोटे उसका लेने का सोच रहे हैं मिक्सर का, तो वो ये मिक्सर ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा मिक्सर है और सस्ता भी है। तो इसमें देख लीजिए आपको क्या क्या मिलेगा, आपको video को ध्यान से देखना है। इसमें चार मिक्सर में पूरी चीज़ें बताऊंगा। चार मिक्स, चार यहाँ से जो आउट हैं, तो चार मिक्सर से ही आप चार एम्पलीफायर कनेक्ट कर सकते हैं। आपको एम्पली से एम्पली कनेक्ट करने की आवश्यकता नहीं है, तो इससे भी क्वालिटी पे फ़र्क पड़ता है। तो पहली चीज़ तो ये हमें यहाँ से मिल जाती है। दूसरी चीज़ जो हमारा मिक्सर होता है, तो उसमें जैसे मान लो आपको डी डी थ्री वगैरह लगानी है तो आप कई तरह से जोड़ भी सकते हैं, लेकिन अगर इसमें स्पेशली सेंड और रिटर्न अगर आपको ये ऑप्शन दिया है तो उसमें यदि आप डी डी थ्री लगाएंगे तो और अच्छी क्वालिटी इसमें निकल के आती है। तो कई बड़े मिक्सरों में ये होता है, कई मिक्सरों में नहीं होता है, लगभग कंपनियां देने लगी हैं। तो इसमें जो सेंड रिटर्न का ये जो आपको मिल जाता है इनपुट, तो ये आपके लिए बहुत ही बेस्ट होता है। इसके जो वॉल्यूम वगैरह है इसमें कोई फेडर नहीं है। इसमें देख लीजिए मेन मास्टर वगैरह के ये वॉल्यूम दिए हुए हैं, मैं इफेक्ट का वॉल्यूम है और इफेक्ट के लिए ये सेटिंग करने के लिए वॉल्यूम दिए गए हैं। इसके बाद में हेडफोन के लिए ये यहाँ पे एक जैक दिया गया है, जैक इनपुट, तो यहाँ पे आप हेडफोन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग के लिए भी यहाँ पे लगा के हम रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए लाइन और माइक, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लाइन में आपको क्या लगाना पड़ता है, जैसे आप कीबोर्ड वगैरह लगाते हैं या कोई मान लीजिए मोबाइल वगैरह से सॉन्ग वगैरह प्ले करना है करना है तो लाइन में लगाते हैं। और और यदि आप माइक लगा रहे हैं तो माइक को नीचे माइक में ही लगाया जाता है, जिससे हमारी आवाज़ अच्छी आती है। ऊपर भी आप लगाएंगे बजेगा, लेकिन आपको क्वालिटी वहाँ पे अच्छी नहीं मिल पाएगी। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लेना है कि इस मिक्सर में हमको कौन कौन से वॉल्यूम दिए जाते हैं, वो हमारे किस काम के हैं। तो देख लीजिए सभी मिक्सरों में कुछ वॉल्यूम नहीं होती है। यहाँ पे देख लीजिए मिड, ट्रैवल और पेन और इफेक्ट का ये वॉल्यूम है सभी नीचे। तो इसमें सारे वॉल्यूम आपको मिल जाते हैं, कहीं कोई इसमें कमी नहीं रखी है कंपनी ने। तो इससे आप आसानी से अच्छी सेटिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि गेन स्ट्रक्चर का आपको ध्यान रखना है। गेन आपको ज़्यादा नहीं खोलनी है, नहीं तो आपका साउंड जो है क्लियर नहीं आएगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जो बेस है, बेस अपने अकॉर्डिंग जितना आपको बेस चाहिए, बेस फटना नहीं चाहिए, यहाँ तक हम सेट करें, नहीं तो बेस को यदि फट रही है आवाज़ तो थोड़ा कम कर दें बेस को।
इस चीज़ का ध्यान रखें। इसके बाद में मिड है, मिड आपको कितनी चाहिए तो आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट से आगे भी मिड को रख सकते हैं। तो इसको पचास पचास से साठ तक भी रख सकते हैं। और यदि बिसल वगैरह का प्रॉब्लम होता है तो थोड़ी हल्की सी मिड घटाएंगे, हल्का सा ट्रैवल कम कर देंगे, इन दोनों को कम करेंगे तो आपकी बिसल भी इससे कम हो जाती है। यदि कोई मिसल बिसल आ रही है तो यहाँ से थोड़ी बिसल हम कट कर सकते हैं, यानी थोड़ा थोड़ा कम दोनों को करेंगे तो आपका बिसल कट जाएगी, तो बिसल की प्रॉब्लम भी यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। ये जो आपका पेन दिया है तो आप पेन का यूज़ तो जानते हैं कि पेन का यूज़ जो हम किया जाता है तो साउंड को एक साइड ले जाने के लिए पेन का यूज़ होता है कि एक साइड ही जाएगा, एक साइड बंद कर देंगे। दोनों को चाहिए तो हमको पेन को बीच में रखना पड़ेगा ताकि हमारा बैलेंस में आवाज़ रहे। और हर चीज़, हर video में मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, इस video में भी आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है तो इसको ध्यान से देख लीजिए। आपको मास्टर जो होता है, मास्टर आपको फोर से आगे कभी करना ही नहीं है, नहीं तो आपका स्पीकर कटेगा, गारंटी है कि इसका आपका स्पीकर कटेगा। तो फोर से आगे करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आसानी से आप चलेंगे चलाएंगे। और इनपुट जो ऊपर से दे रहे हैं माइक वगैरह का, वहाँ से आवाज़ बढ़ा लीजिए, लेकिन यहाँ से मास्टर को ज़्यादा मत खोलिए। ऊपर से आवाज़ बढ़ा सकते हैं आप, जो मिक्सर है तो वहाँ से खोल सकते हैं। और जो हॉर्न है, हॉर्न का हम आपको बता दें, इस video में भी आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे टू से आगे आपको बेस नहीं करना है हॉर्न पे, और ट्रेबल सिक्स से आगे आपको नहीं करना है। तो और इसके बाद में कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत ये इतने पे रखें तो आपको क्वालिटी मिलेगी। और जो है ऑक्स में लगाया तो सत्तर परसेंट तक आप ऑक्स को यहाँ से खोल सकते हैं। और जिसमें आप स्पीकर चला रहे होते हैं तो स्पीकर का भी मास्टर आपको जो, जैसे मान लीजिए नीचे के बॉक्स में स्पीकर चल रहे हैं, तो इस चीज़ को मैं बार बार video में बताता हूँ, तो इन इस इन्हीं से ही आपका जो sound service है बहुत ही शानदार चलेगा और आपका नुकसान भी नहीं होगा, इसलिए बताना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो मास्टर यहाँ पे आप फोर से आगे कभी नहीं रखेंगे। और जो हमारा बेस है, बेस भी आपको स्पीकर लगे हुए हैं, पंद्रह इंची अगर स्पीकर आप चला रहे हैं तो बेस फोर तक ले जा सकते हैं। यदि पंद्रह इंची से कम स्पीकर चला रहे हैं तो बेस को थ्री पे रखेंगे। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। मास्टर को आपको फोर से आगे ले नहीं जाना है। इसके बाद में आप जो ट्रैवल है, ट्रैवल जो हमारे मंच की साइड स्पीकर लगे होते हैं तो वहाँ पर ट्रैवल हम थोड़ा कम रखेंगे। और ये आप देख लीजिए जो भाई गलती करते हैं तो देख लीजिए यहाँ पर दोनों जो वायर हैं, पहली तो एक गलती के दोनों वायर सेम लगे, इससे आपको पता नहीं लग पाएगा कि हमारा कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है, तो हमको अलग वायर का यूज करना चाहिए। दूसरी चीज़ उन्होंने इस चीज़ का ध्यान रख लिया कि हमारा प्लस माइनस ये है, अलग अलग करके, तो चलो इस चीज़ को छोड़ देते हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर जो आठ ओम का स्पीकर होता है एस आर एक्स चार सौ चालीस, ये आठ ओम इम्पीडेंस इस स्पीकर का होता है, तो ये निकल के आठ ओम आता है। और इसमें इन्होंने दो स्पीकर लगा के रखे हैं और देख लीजिए यहाँ पे फोर ओम पे लगना चाहिए था, जहाँ पे भाई का आठ ओम पे लगा हुआ है, यानी ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। और इससे धीरे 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 कॉइल हीट होती रहेगी, एम्पलीफायर भी आपका ख़राब होता रहेगा धीरे धीरे। ऐसे नहीं है कि एक ही दिन में ख़राब हो जाता है, एक दिन में कुछ भी ख़राब नहीं होता है, धीरे धीरे सब ख़राब होता है और धीरे धीरे कुछ समय बाद इसका परिणाम देखने को मिलता है। तो कभी भी ये गलती आपको नहीं करनी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, तब आपको बेस्ट क्वालिटी मिलेगी, बेस्ट साउंड मिलेगा।
और आपका नुकसान भी कुछ नहीं होगा। तो इन सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रख के अपना काम करना है, तो आपको बहुत ही शानदार और लाजवाब क्वालिटी मिलेगी और शानदार आपको इसका जो वर्किंग है वो भी मिलेगी। तो इस तरह से आपने देखा कि ये छोटी सी वीडियो है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है। तो इसमें जो छोटे जो छोटे sound service वाले हैं, छोटा सा काम शुरू करना चाहते हैं, वो सोचते हैं मिक्सर कौन सा लें। तो उसके लिए मिक्सर मैंने आपको बता दिया है कि S M eight hundred E आप मिक्सर ले लीजिए। यदि आप आठ चैनल तक का मिक्सर चाहते हैं तो आपका बेस्ट क्वालिटी से मिक्सर चलेगा, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आएगी। इसका ईगो भी शानदार है और इसका जो जो हर चीज़ मतलब एक ज़्यादा ऑपरेटिंग की इसमें ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल सिंपली इसको सेट करके वो चला सकते हैं और बहुत ही शानदार क्वालिटी के साथ ये मिक्सर आपका वर्क करेगा, कोई भी दिक्कत इसमें आपको बिल्कुल भी आने वाली नहीं है। और हमें कनेक्शन का विशेष रूप से ध्यान रखना है, हर चीज़ पे हर पॉइंट पे हमको अच्छे से देखना है, तो इससे आपका कहीं भी कोई नुकसान होने वाला नहीं है। और यदि आप ये गलतियां करेंगे कि जो आप ओम मैचिंग भी नहीं करेंगे, आप उल्टा सीधा लगाएंगे तो आपको बहुत नुकसान हो सकता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय। जिन भाइयों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।